हलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे वाइटल साइन के बारे में देया दा साइन ओफ लाइफ फॉर्स टैंपरेचर सेकंड पर्ल्स थर्ल एस्पिरेशन दैन फॉर्थ पीपी ब्लाड प्राशा तो फर्स्ट आफ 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 एम बात करते हैं टैंपरेचर टैंपरेचर को थर्मोमीटर से चेक करते हैं ओरल एक्जिला दन रेक्टम ओरल से एक्जेक्टी टैंपरेचर आता है 37 डिग्री सेल्सियस और 98.6 फेरेनाइट एक्जिला से एक नमोर कम आता है 36 डिग्री सेल्सियस 97.5 फेरेनाइट एंट रेक्टम से एक पॉइंट जादा आता है 38 डिग्री सेल्सियस 99.6 फेरेनाइट टैंपरेचर ज्यादा हो तो उसे हाइपर थर्मिया कहते हैं तैमपरेचर कम हो जाए तो उसे हाइपो थर्मिया कहते हैं अब आम आते हैं पल्स को पल्सी ऑक्सिमीioèक करते हैं या परोप Спसकी 72 ऐसम वशाले पार मिनीट पल्स जादा हो जाती है तो उसे ट्रेकी माड़ी पुलते हैं बदेन पर्ल्स कम होती है तो ब्रैडी काडिया कहता है थर्ड रैऽ्पिरेशन रैस्पिरेशन 16-24 implication 16-24, मिजब 15-24 ब 1963-24 सक्वेब ब्रीदिग मैंने अगर्ड रैसपिरेशन ज्याद होता है, तो ट्रैड की पिनिया रेस्परेशन कम होता है तो प्रेडी पिनिया देन प्लड प्रेशर बीपी बीपी को स्पाइगन मो मेनो मीटर से चेक करते हैं नॉर्मल बीपी 120 x 80 mmHg, mmHg mercury देन बीपी ज्यादा होता है तो हाइपोटेंशन 160 x 90 बीपी कम होता है तो हाइपोटेंशन 90 x 16 इंपोटेंट्स नोट्स के लिए गाइस प्लीज बने रहिए मेरे चैनल से जुडे रहिए सब्सक्राइब मैं चैनल लाइक मैं चैनल प्लीज गाइस थैंक यू